। billion दोस्तो आज अपन देखने वाले है। मेनो नॉमीटर क्या होता है। तो चलो देखते हैं मेनो मेयंू मेजर करता है। ठीक है कौनसे भी word में meter आता है तब इसका meaning होता है कि major करता है ये कुछ तो तो क्या major करता है It is a device which measures fluid pressure मतलब, ये device है manometer, fluid का pressure measure करता है, fluid मतलब क्या fluid का simple meaning है जो flow करता है, flow क्या कर सकता है solid तो flow नहीं होता है but liquid flow हो सकता है तो यह जो device है manometer इसका यूज होता है fluid का pressure measure करने के लिए तो चलो देखते हैं उसका classification कैसा है लब इसको classify कैसे किया जाता है manometer को उसको क्लासिफा इंचार को टाइपस में किया जाता है ज्यते की YouTube मैनोमिटर in decline to मैनोमिटरण वैल टाइब मैनोमिटर और in लेग मैनोमिटर यह Classification किस हिसाब से एक लासीपिपिकेशन कि कैसा है उनका शेप कैसा है उसके उपर डिपेंडन जैसे कि यह जो YouTube मैंनोमिटर को YouTube बोला जाता है क्योंकि उसमें प्रेशर मिजर करने के लिए यूशेप का इक ट्यूब यूज किया जाता है इसलिए इसका नाम YouTube है दूसरा अगर एक्जामबल लेते हो तो इंकलाइन ट्यूब मैंनोमिटर यह सेम ही चीज है YouTube जैसा ही है बट यह कि इनकलांड है मतलब Youtube में कैसा है यह घूज ऐसा शिप है बट इनकलाइन कैसा है यह U को थोड़ा偌 समर्ण करेंगे एसा करेंगे ऐसा तो ऐसा इनकलाइन YouTube इसलिए इसको इनकलाइन बोलते हैं तो ऐसा है जैसे कि मैं बोल्ट रहा हूं की क्लासिफिकेशन कंस्ट्रक्शन और शेप के हिसाब से किया गया है यूट्यूब मैनमिटर इंकलेंट्यूब मैनमिटर वेल टाइप मैनमिटर और एंडलार्ज लेग मैनमिटर तो आई होप दोस्तों आप आप शमच चुके हों कि मैनमिटर क्या है और उसका क्लासिफिकेशन Ergebission क्या है कॉंसे basis पर किया जाता है जो अगले lecture में हम देखेंगे टिफेरनस क्या है यूट्यूब मेनमेटर और वेल्ड टाइप मेनमेटर में थो तब तक के लिए है गुड लक और हम अगले lecture में मिलते हैं थैंक यू